दोस्तों computer hardware एक बहुत ही रोजगार प्रक्विशय है अगर आपको computer hardware आता है तो आप बहुत सारे अपने घर के जो काम है computer troubleshooting के वो तो करी सकते हो और अगर आपको बहुत अच्छे से यह skill आता है तो आप अपने लिए रोजगार भी create कर सकते हो वैसे तो इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि computer में booting की प्रक्रिया क्या होती है जब आप operating system डालते हो तो कैसे system को boot कराते हो और वो प्रक्रिया कैसे काम करती है लेकिन अगर आप complete hardware course करना चाहते हो तो आप हमारी website pcskill.in पे जाके widget करो वहाँ आप हमना बहुत ही गजब का एक hardware course तो यार किया है बहुत बारीकी से बहुत सरल भाशा में हमने बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे clear की है आप hardisk के partition कैसे कर सकते हैं आप operating system कैसे डाल सकते हैं computer को assemble कैसे करते हैं hardisk की अलग-अलग definitions क्या होती हैं कैसे hardisk open करते हैं कैसे processor को निकालते हैं फैन निकालते समय किन चीज़ों का ध्यान रखते हैं यह सारी चीज़ें हमने बारीकी से बताई है और वह course कैसे जॉइन कर रहा है नीचे description में link है pcskill.in का वहाँ पे चाहिए जाकि course को enroll करिए computer hardware के पहले जो आपने किताबों में पढ़ी होगी वो मैं आपको बता देता हूँ computer एक electric machine है जिसका विश्कार गणा करने के लिए हुआ था इतना तो यह बास simple हो गई लेकिन इसको विस्तार पूरुक समझने के लिए आपको चीज़ें समझने होगी computer जिस समय पे computer बनाया गया था उस उस समय पे कोई ऐसी machine नहीं थी जो बहुत सारी जटल करनाओं को तेजी के साथ में कर सके अब अगर हम मनुष्य की बात करें तो वह आठ दस पंद्रह भीस या सौ calculation तक कर सकता है लेकिन उसमें भी उसको समय लगेगा अगर बात आती है कि आपको हजार दो हजार यह दस हज 1000 calculations एक साथ में करनी है तब बनुष के बास कोई भी ऐसी machine नहीं थी तो उस समय में computer को सिर्फ इसलिए बनाया गया था कि जो calculation बहुत बड़ी-बड़ी होती है बहुत जटल होती है उनको तेजी के साथ में किया जा सके तो यह तो हो गई simple सी बात की computer की जरूरत हमें क्यों प चार्ल्स वेविज ने जब difference engine बनाया था तो वो भी इसी process पर काम करता था कि उसमें data का output दिया जाता था वो data को process करता था उसके बाद output देता था तो वो जो वर्तवान computer आप इस समय देख रहे हैं वो भी इसी तरह से काम करता है तो आप बात कर लेते हैं machine की क्योंकि computer को हम हमारे इस तर से उबर का हो जाता है या हमें करने में कठ्राइप होती है तो हम एक ऐसी चीज बनाते हैं जिससे हमारा काम सरल हो जा और उस चीज को machine का नाम यह भी machine तीन तरह की होती है पहली simple machine दूसरी electric machine और तीसरी electronic machine simple machine की simple सी definition है कि आप जो उस तरह की machines होती हैं को अबने हाथ के बल से काम करा सकते हैं जैसे कि सबसे सरल चीज हो गया उसमें पहीया सबसे पुरानी छीज है आपको कोई भी चीज लड़का के ले जानी कर दीजे और वह असानी के साथ यह जाती है इलेक्ट्रिक मशीन वह मशीन है जिसमें आपको सिंपल लाइट देनी है और य tracked करने के बाद में चलनी लग जाती है उसका बहुत सिंपल जो इलेक्टिक मशीने हैं, वो सिम्पल एक ही काम करने के लिए बनी होती हैं, बहुत अलग अलग तरह के काम नहीं कर सकती हैं, अब इसमें भी एक चीज अब आगे advance हुई कि अगर हमें एक मशीन से कई और बहुत सारे तरह के काम कराने हैं तो इन मशीनों में circuit board को लगा दिया जाता है और साथ में कुछ software भी install कर दिया जाते हैं तो ये जो machine हैं ये कहलाती है electronic machines जिसमें circuit board भी लगा रहता है और electricity भी पास करनी होती है और electronic machine का सबसे बहुत महत्पूर्ण जो धारन है computer है कि एक computer के अंदर एक circuit board रहता है उसके अंदर software भी install रहते हैं और वो एक से ज़्यादा तरह के काम करने के लिए बना होता है उसके बाद में आपके घर का टीवी यहीं टीवी में भी आप बहुत सारे काम कर सकते हैं remote का आपको बटन दबाना है volume का बढ़ सकते हैं, down कर सकते हैं brightness को घटा बढ़ा सकते हैं channel को बदल सकते हैं और अब तो उसमें Android भी आ रहा है तो आप उसमें बहुत सारे के काम करते हैं YouTube भी आप अपने टीवी के अंदर चला सकते हैं आपके घर की washing machine उसका एक प्रॉपर पैनल होता है और उसमें भी अलग-लग तरह के आप काम कर सकते हैं आपके घर का microwave oven है उसमें भी धेर सारे तरह के आप काम कर सकते हैं तो यह जो सारी चीज़े होई हैं सब चीज़ों को हम जो कर पाएं हैं उसका में जो वजह है वो है circuit board कि उसमें अलग-लग तरह की चीज़ करने के लिए अलग-लग functionality होती है तो आप समझ के होंगे कि computer एक electric machine है उसके अंदर एक board होता है और board की मदद से वो सारे आप काम कर पाते हैं computer के अंदर जो board रहता है उसे हम motherboard कहते हैं motherboard से सारे computer के जो parts है वो आपस में जुड़े रहते हैं अब वो कौन-कौन से part होते हैं और computer काम कैसे करता है यह थोड़ा सा समझ लेते हैं ताकि आपको hardware अच्छे से समझ में आ जाए अब देखें आपके घर में जो नॉर्मल computer होगा उसकी जो कारेशली है वो कैसी होती है आप computer के अंदर data input करते हैं computer उसको process करता है और output करता है अब इन तीनों चीजों के लिए आपको दो बहुत महत्पूर्ण चीजों के आफशिकता पड़ती है केवल आपके computer खरीदने भर से कुछ नहीं होता है जब तक कि उसके अंदर software इंस्टॉल ना किये जाए और उसके साथ में वो चारा जो आप ले के आए हैं जो आपको दिखाई दे रहा है वो hardware होता है यहनी software क्या होता है computer का button आप जो on करेंगे और जो screen पे आपको सारी चीज़ें दिखती है छोट छोटे icons आपको दिखते हैं आपका operating system दिखता है अंदर जो कुछ भी आपको functionality दिखती है जो applications दिखती है वो software होते हैं और जो आप बजार से खरीद के लाते हो जो धातू की चीज़ें होती है जिने आप touch करके दिख सकते हो वो सारी चीज़ें hardware कहलाती है अब दोनों के संगम से ही आपका computer चलता है अगर हम केवल hardware ले आएंगे और उसमें कोई भी application नहीं डालेंगे तो आप computer को नहीं चला सकते कुछ भी काम नहीं कर सकते और अगर केवल हम software बजार से purchase कर लें और हमारे पास hardware नहीं हो तो भी हम कुछ नहीं कर सकते तो दोनों चीज़ों को होना बहुत जरूरी है इसके बाद में भी ये तीन तरह से काम करता जैसे मैंने पहले आपको बताया है कि input लेगा उसके बाद process करेगा उसके बाद आपको output देगा तो इन तीजों चीजों के लिए भी अलग जलग इन्पुट के लिए आपको मैं बता देता हूँ जब आप कम्प्यूटर में कोई डेटा एंटर करना चाहते हो कोई नाम टाइप करना चाहते हो तो सबसे कॉमन और सबसे पॉपलर चीज है कीबूर्ड आपने दिखाऊ कि उसमें डेर सारे बटन लगे रहते हैं नम्मर भी आ और बीडियर सारी चीज़ कर सकते हो इसके बाद में आप जो कॉमन अपने डेवाइस देखी होगी जिसे हम नविगेशन डेवाइस बोलते हो माउस है कोई चीज आपको सेलेक्ट करनी है कोई आपको कट कॉपी पेस्ट करना है तो आपको किसी से वीडियो चैट करनी है तो एक input device होगे, आपकी sound का input चला जाएगा, फिर आप उसको record कर पाऊगे, edit कर पाऊगे, तो यह जो चीजे हैं वो input में आती हैं, इसके बाद में, अब मैं बात करूँ output की, तो output क्या होगा, computer से जो चीजे हमें मिल रही हैं, यानि input क्या है, हम जो computer को चीजें दे रहे हैं, और output क्या है, जो चीजें हम उससे मिल रही हैं, तो हमें computer से किस-किस माध्यम से चीजें मिलती है, तो सबसे common चीज क्या है, आपका monitor है, आप computer के अंदर जो भी काम कर रहे हो, अगर monitor नहीं होगा, आपको दिखाई नहीं देगा, तो आप कुछ भी नहीं कर पाऊगे, तो सबसे common जो output device है, वो आपका monitor है, उसके बाद में आपने computer में कुछ type किया, और आपको उसका print out चाहिए, अब मैं देको print के साथ में out शब दिसलिए बोल रहा हूँ, क्योंकि हम उससे out ले रहे हैं, तो आपको उसका print चाहिए, print के लिए आप क्या लगाएंगे, एक printer लगाएंगे, तब ही आप उसका output ले पाएंगे, आपको computer में कोई movie देखनी है, तो दो तरह का output आपको चाहिए होता है, पहला आपको display का output चाहिए होता है, दूसरा आपको sound का output चाहिए होता है, तो क्या लगाएंगे, आप speaker लगाएंगे, तो speaker क्या करेगा, आपको computer के अंदर जो भी sound चल रही है, उसका output देना शुरू कर देगा, ठीक है, तो यह जो सारी चीज़ें आपको computer से मिलती है, वो output device कहलाती है, और जो चीज़ें आप computer को देते हैं, वो input device कहलाती है, अब इनके बीच की चीज़ आती है, processing, processing के लिए आपको कहेंगे चीजों की दरोत होती है, सब से महत्पूंट चीज़, जिसे हम computer का दिमाग भी कहते हैं, वो होता है, processor, और वो ही सारी चीजों की calculation करता है, कि आपने क्या input दिया है, और आप क्या output चाह रहे हो, अब input और output के बीच में, processor को भी यह कैसे पता चलता है, वो कैसे process करता है, इसको भी थोड़ा सा समझेंगे, लेकिन इसके साथ में पहले हम process device को थोड़ा सा और समझ लेते हैं, अब processor लगा कहां रहता है, वो आपके motherboard में लगा रहता है, अब motherboard, आपके सारे जितनी भी devices, उसको motherboard कहते ही इसलिए हैं, कि वो output को भी connect करता है, अपने साथ में एक साथ, और input को भी connect करता है, दोनों चीज हैं, motherboard के साथ में interconnect रहती हैं, ये सारी चीजों को जो निर्देश देने का काम होता है, अब कैसे पता चलेगा कि आपने control P दबाया है, और printer से print निकलना है, हो सकता है कि keyboard से print निकला है, नहीं निकलेगा न, वो computer को कैसे पता चलेगा कि printer को command जानी है, कि speaker को command जानी है, या monitor प को करने के लिए, सबसे पहली चीज़ जो मैंने आपको बताया थी, software, system software और application software की आवशक्ता पड़ती है, भई computer कोई छोटा सा बच्चा तो नहीं है, कि आपने बोल दिया कि ये काम कर लो, ये काम कर लो, तो वहाँ पे जरूद पड़ती है software की, मैंने आपको पहली भी बत अच्छा है, आप उसको चाय बनाना सिखा रहे हैं, तो आप उसको क्या निर्देश देंगे, आप निर्देश देंगे कि सबसे पहले gas on करो, उसके बाद उस पे चाय की केत्री रखो, उसके बाद उसमें पानी डालो, चीनी डालो, पत्ती डालो, दूड डालो, और वेट क साथ, आप उसके साथ में खड़े हो, वो चीजों को कम से कम नोटिस तो करेगा, तो अगर उसको कभी ज़रूरत पड़ेगी, तो वो नहीं स्टेप्स को फॉलो करेगा, सेम बिल्कुल इसी तरह से हमारे सॉफ्ट्वेर होते हैं, और उनको जो बनाता है, उसको हम कहते हैं, जिसमें ये सारे निर्देश होते हैं, किसी प्रोग्राम से संबंदित, कि पहले स्टेप पर आपको ये करना है, दूसरे पर ये करना है, तीसरे पर ये करना है, उसका एक बंडल बना के और कम्प्यूटर के अंदर उसको इंस्टॉल कर देते हैं, अब क्या होता है कि कम्प प्रिंटर को कमांड देनी है कि तू प्रिंट निकाल जो भी चीज मेरे डिस्प्ले पर रही है तो यह सिंपल यही प्रोसेस है उसको वह अपना दिमाग तो अपलाई करेगा ही नहीं क्योंकि एक चोटा सा बच्चा होता है आपने जो बोल दिया उसको स्टेप बाइस्टेप घर पे लेकर आए हैं जो हाड़वेर आपके सिस्टम में लगे हैं यह चीजें अपस में इंटरकनेक्ट कैसे करती हैं तो आशा है इस वीडियो में आप आप सारी चीज़ें समझ गे होंगे के इन्पूट आपुट डवाइस क्या होती है कंप्यूटर हाडवेर क्या होता ह आपके जो application software है जो system software कैसे वर्क करते हैं आपस में कैसे interconnect करते हैं अगली वीडियो में हम इससे आगे भी जानने वाले हैं